अब गोलियों से साफ पता चलना है आगे कम से कम दस बारा बंदे बैठे हैं और मैं क्या करता हूँ बेवो गुफों की तरह इनके मूँ पे गाड़ी रोग देता हूँ तो भाई लोग कैसे हूँ तो यार वेलकम दी बैग बैग दी वेलकम और स्वागत आपका एक विरा न्यू गलत सीन से भरे पड़े इंटर्स पबजी दूमपाईल की प्ले वीडियो में इसमें तुम्हारा भाई दस बंदों के बीच गुच जाता है और वहाँ पे जो ही गल गिने चुने बंदे आयोते हैं उन्हें पेलने के लिए आगे निकल पड़ता हूं मैं एक सस्ती सकारेल है और जूस बहुत है और इसे बोलते हैं एक निसाने से दो तीर मारना मतलब पीछे भी बंदा होता है आगी भी बंदा होता है और दोनों एक ही बार में ठिल जाते हैं और अपने सस्ते सपरे का दोस्त मैं देना चाहता हूँ ये सकारेल के बखवास से लूहा साइट को ठीक है मतलब एक छेद होता है यार कंदू कुछ नहीं दिखता हूँ उस छेद से कैसे बंदे पे लूँ खेर अब बहाना हो चुका है तो जो भी लूट पड़ी होती है इन पे सब को लूट लेता हूँ तीन बंदे यहाँ पे ठिल जाते हैं तीन किल धैड पैड मिल जाती है और एक भालू आला बंदा भी भगाता है यार पता नहीं वो किधर पे चला गया खेर उसे छोड़ो आगे रस करने जा रहो हूँ क्योंकि यार आगे बंदे बैठे पड़े है और यहाँ पे यार अपना ही रिवाइव रिवाइव चला है ठीक है इनको किसने नो किया कब नो किया हमें कंदू नहीं पता मुझे बस इतना पता यार किल मिल गई तो सब सही ह और देखो मेरे ख्याल से पांच किल कर चुकाओ में और अभी तक तुम्हारे भाई के पास एक हेलमेट नहीं है ठीक है मतलब यार अप से सोचराओ में उठाना ही छोड़ दू ये सफे टोपी ही काम आती है मेरे खैर यहां पे बॉट बूट आये होते और बॉट पे चेक्स पड़ा होता है और एक लेवल एक का हेलमेट जो कि यार सरम टैप आ रही है पहनने में मतलब हेल्थ देखो हेलमेट की गोली बगल से जाएगी इसके यार हेलमेट तूट जाएगा महीं पे क्यार यहां पे मैं लूट लेता हूँ बॉर्ड वूट को जो भी सस्ती लूट पड़ी होती है क्योंकि यार कंठेनर हो में आजकर लूट के नाम पे कद्दू कुछ नी मिलता क्यार जो भी लूट पड़ी होती है मैं दैर पैल लूटता हूँ और आगे बोट दिखता है मुझे और बोट के साथ कोई और भी होता है अब देखो वो उपर जो बंदा था उसके बोट डेमेज देता हूँ मैं तो रस करना पड़ेगा और यहाँ पर भाईया पूरे एक्शियोन फिलम की फिलिंग आ जाती है वो भी महंगी वाली मतलब मैं भगके जा रहा हूँ इधर उदर भग रहा हूँ मैं कान के बगल से गोलिया जार ये फूफा सारी आवाजे यही पर आ जाती है मुझे और गोली एक भी नहीं लगती मतलब गोली लगेगी भी कैसे यार सस्ती गन चला रहे हैं यूएन पी फोटी फाइब चला रहे हैं लेकिन यार जब कान के बगल से जारी थी ना गोलिया जो ही आवाज आई मज़ा टैप आ गया खेर जो भी ओ आवाजों के मज़े ले लिए अब बंदों को पिलना पड़ेगा क्योंकि किल भी चाहिए जिंदगी में और बंदे यही नीचे बैठे पड़े हैं और यहां पर यह दोनों भाई एक छोटे सस्ते कंठेनर के अंदर सिमट के बैठे होते हैं हरा मैं उपर से देखता हूं भाई का टीवी भी ले रहे होते भाई लेकिन गुल ही पहुंचाती है भाई तक तो इन दोनों को पेल दिया और जैसे तैसे करके जोर्ज खाली हो गया है भाई 9 किलोग है मुझे सही बता रहा हूं बिस्वास निवराइस बात पे क्योंकि जोर्ज अब इतनी बक्वास जगा हो गई है कोई आता ही नहीं ठीक है ये जो बोर्ड भी मिलाना भाई या बड़ी मुश्किल से मिलते हैं ये बोर्ड भी कोई दिखता ही नहीं जोर्ज में ये नया सीजन बहुत बक्वास रहा खासकर जोर्ज वालों के लिए यार कोई आता ही नहीं है खैर जो भी हो उन सब को पेल दिया अब आगे जा रहे हैं क्योंकि देखो यार आपको दिखाऊंगा मैं जोर्ज नहीं आते बंदे तो जाते किदर हैं और दस बंदों से भी लड़ेंगे एक साथ लेकिन वो थोड़ा आगे जाके होगा और आपको पता यार क्या टाइम है तो इससे पहले कि मैं आगे जाऊं और भी गलत सीन करूँ हम धैट पैट बात कर लेते हैं हमारे सपॉंसर की तो यार इस एप या फिर वेबसाइट का नाम है एक एक्स बैट जिसकी मदद से आप कई सारे गेम्स क्रिकेट फुटबोल बॉली बास्केट बॉल और कौन सा ब इसे विड्रो करदा भी हल्वा यार इसमें मतलब पेटियम पेपाल गूगल पे कंदू पेथ सब कुछ है इसमें तो हाँ यार अगर आपको इस चीज का सौक है तो आप इसे जरू ट्राइगरो इसकी लिंक कमेंट सेक्शियों में होगी बिल्कुल टूप में अब देखो यहां पे हम पे गाड़ी से आते टैम उस जगह से फाइरिंग होती है जिस जगह का आप मेरे ख्याल से मैप में ही नाम नहीं है ठीक है मतलब इतनी सस्ती जगह है भईया मैप में नाम तक नहीं दे रखा है सोचो क्या ही लूट मिलती होगी वहां पे क्या ही कौ गरों के बगल में पानी उरखा है क्या ही सीने इस जगा के और देखो ऐसी जगाओ में अगर आप अंधार हस करते हो न चाहे आप कितने ही चौड में खेलो कितना ही बढ़िया खेलो लेकिन बंदे जो साइड में छुपे वे होते भाईया वो ऐसा धप्पा करेंगे कि सिधा पेटी वनाएंगे आपकी अब ये लोग ऐसी जगाँ पे चड़ें जहां पे यार मुझे पता भी नहीं है कि जाना कैसे उसके उपर ठीक है मतलब एक तो यार ये लोग इतनी छोटी सी जगा में आए जहां पे नाम भी नहीं है उसके उपर से भाईय लोगों को छट के बंदा बचा हुआ है तो करना क्या था मैं ये नेड लेता हूं हाना देखो मुझे पता है नेड करने से पहले ही पता है कि नहीं फटेगा लेकिन थोड़ी सी उमीद थी क्योंकि बंदा ऊपर ये यार कैसे नहीं फटेगा बंदा और कैसे नहीं फटेगा बंदा यार इसका जवाब मेरे पास खुद नहीं है पपजी को भी नहीं पता होगा इसका जवाब ठीक है बिल्कुल उपर लेटा है उपर ही नेड फेका उसके बाद भी भाई नीठी ले और इन लोगों के लिए यार बहुत ही ज़्यादा दुख हो रहा है मतलब एक तो भाई लोग अपनी रैंक बचाने के लिए यहाँ पे केम्पिंग डालके बैटे है चट के उपर बिल्कुल मतलब चट के उपर पेड़ गिर रखा है बहुत ही खदरनाक खेर जो भी हो इन दोनों की पेटी हम बना देते हैं जो भी सस्ती लूट पड़ी होती है वैसे काफी मेरे ख्याल से जाधा बढ़िया लूट इन पे हम से जोर्ज में तो भाई यह कद्दू कुछ नहीं मिलता आजकल और देखो इस जगह पे मुझे रस करना बिल्कुल भी पस्सन नहीं यह मतलब पानी है भाईया भग भी नहीं सकते ही दर उदर लेकिन यार मजबूरी थी देखो किल और केढ़ी के लिए क्या क्या करना पड़ता है कहां कहां जाना पड़ता है खेर उसके बाद मैं वहाँ पे आता हूं अखिरकार जहां पे मैं पहले जा रहा था रुजोक की पहाड़ी और देखो जरा पबजी के गलत मसे ठीक है गाड़ी भाईया चट के उपर पड़ी है और यह गिलिच पता नहीं कितने सालों से यहां पे भाईया इनसे सही नहीं किया गया इसी में मेरा दिमाग खराब होता है और मैं गाड़ी नीचे पटक देता हूं और यहां पे लगता है यार मैं अकेला बंदा नहीं हूँ जिसको रुजोक की पहाड़ी बहुत ही जाता पसंद है तो मेरे नीचे आते ही भाईया एक गाड़ी और आजाती है मतलब यार पहले ही आजाते यार थोड़ी किल कर लेता मैं खैर गाड़ी उपर आ चुकी है और जहां तक मुझे लग रहा है यार इन्हें पता है हम भी नीचे हैं क्योंकि जो बे रहमी से मैंने गाड़ी पटकी न जमीन पे आवाज सबको आ गई होगी तो उपर से एक बंदा भालू के कपड़े में नीचे की तरफ भग रहा होता है तो करना क्या था है यार मैं भी पकड़ लेता हूं भाई को और यहां पे न मुझे मेरे कर्मो की सजा मिल लई है ठीक हर बार पता नहीं कितने मैचे जो चुके हर बार मैं बोलता हूं यूएमपी सश्ती गन ठीक है इस बार यार तुमारे भाई की यूएमपी से ही पेटी बनने वाली थी तो मुझे लगता है यार बंद करना पड़ेगा यूएमपी को सश्ती गन बोलना खेर आपको भी पता है ऐसा नहीं होने वाला यूएमपी सश्ती गन है और तब तक रहेगी जब तक ये ठीक नहीं करते इस गन को खेर यूएमपी से नोग किया और फिनिस करने के लिए भाई लोग नेट कर रहे होते हमपे और यहाँ पे ना बस एक ही चीज हो रही है वो है हीलिंग की बरबादी और यार वो जो भालू के कपड़े में बंदा भगा था भाई वो नहीं ठीला मतलब नोग करके इतनी सारी गूली चलाई उस पे मेरे टिमेट ने भी भाई को पेला लेकिन यार उस बंदे की पेटी ही नहीं बनी बहुत जल्दी रिवाइव देबाया है इन्होंने खेर यहाँ से मैं घर के अंदर भग जाता हूँ और ये सोकॉडना हमारी पेटी बनाने के लिए पूरी तयार है एक बंदा राइट से फ्लैंक कर रहा है और जहां तक मुझे पता है लेफ्ट से भी कोई फ्लैंक करने वाला है अब और ये लोग देखो सोचते हैं कि हमें फ्लैंक करके पेलेंगे और इनने अभी पता चल रहा है कि यार फ्लैंक करना इनकी सबसे बड़ी गलती थी क्योंकि देखो उपर दो बंदे नोक पड़े हैं लेफ्ट में बंदा नोक कर दिया अब रिवाइव करने कद्दू भी कोई नहीं जाएगा और आखिर कार जाके मुझे किले मिलेंगी यहां पर और इनका बस एक ये बंदा बाकी है तो करना क्या यार रिवाइव देने भगरे होंगे भाई पूरी जान लगा के और देखो गायब हो चुका है राइट से तो देखो राइट से भगूगा तो वो मेरी भी पेटी बना सकता है जो उसमें आके यार बेहुसी नहीं घोनी तो लेफ्ट लूफ्ट से जाएंगे और देखेंगे की है किदर पे बंदा वो और यहां पे ये भाई गन हटा के इधर उदर भग रहे हैं रिवाइव देने के लिए ठीक है मेरे ख्याल से ये बंदा पहले आगे की तरफ गया लेकिन जो आगे बंदा था वो खुद ही ठिल गया एक किल भी आई थी मुझे बीच में उसके बाद भाई वापिस पीछे की तरफ आते हैं दूसरे बंदे को रिवाइव देने के लिए मतलब यार पहाड के नीचे तक आ गए थे ये रिंग रिंग के बहुत ही खतरनाक अब सोचो अगर चारों बंदे पहाड़ी पे होते ना अभी भी हमारी फाइट लगी पड़ी होती ठीक है मैं नौक करता वो रि पूरी टीम के साथ इसलिए देखो यार अगर फ्लैंक फ्लैंक मारते हो तो समल के करना जो भी करोगे खैर उसके बाद उन सब को पेल दिया और आगे एक डिरोप हो रहा होता है और बंदे मैं ढूणने की बहुत कोसिस करता हूं लेकिन यार हार मान के मैं बोलता हूं डिरो तरा बंदे बैठे हैं और मैं क्या करता हूं बेवोगुफों की तरह इनके मुपे गाड़ी रूप देता हूं कि एल से एई कि एल से एल सुखे जए हुआ अचरा कि एल सब्सम्न कि एल सुखे लाइ हाई एक और स्कूरड़ एक और एक और एक और और इस बग्गी वाले बंदे को ठीक मेरे से क्या दुस्मनी थियार मैं पता नहीं कर पा रहा हूँ मैं यहाँ आगे साप कचकर मोच से टककर ले रहा हूँ हमारे भाई बग्गी लाते और मेरे को कुचलनी की कोशिस करते हैं और उपर से पेड़ पे बग्गी मार दी जिसकी वज़े से मैं कवर पे भी नहीं रह सका और यहां पे हम मुझे नहीं पता कैसे जिन्दा है भाई 10-12 बंदे होते हैं ठीके 12 जाता हो गया, 9-10 बंदे होते हैं भाई एक बंदा बग्गी लेके आ रहा है साइट से ठीके यहां पे पूरी 200 कोड अपने उपर बैठी पड़ी है, भाई साइट से भग्गी लेके आ रहे हैं और मैं ये बात नहीं समझा यार गोलिया तो धैड़ पैड़ चली थी लेकिन आखिर में जाके हम दोनों को ही हर किसी से लड़ना पड़ा और उसके बाद भी पता नहीं कैसे अपन लोग अब भी जिन्दा है तो भाई लोग यार यहां पे 9-10 बंदों को पेलने के लिए लाइक के बटन को पेलना मत भूलना यार मतलब पेल के बिलकुल नीला टैप कर दो और अगर आप नहीं ये तो एंड में बोलते हैं और इसके बाद मैं निकल पड़ता हूँ क्योंकि अभी किल की भूप मिटी नहीं है यार अभी बहुत बंदों को ठिलाना है केड़ी अभी नहीं बची अपनी तो गाड़ी लेता हूँ मैं दुबारा गुमाना चालू करता हूँ और इस जोन में बस एक ही घर होता है अब यहाँ पे एक अकेला बंदा साप बना होता है मतलब ठीक है भीया अब वे गिल्ली सूट है बहुत ही बढ़िया यार अभी से तो साप मत बनो कम से कम कैर इस साप की तो सीधा बेटी बनती है लेकिन देखो अभी हमें कद्दू भी नहीं पता की बाकी साप किदर है क्या वो साप बने भी है या फिर यार कहीं और पे जाके बैटे है अब देखो सीन क्या होता है एक अकेला साप यहाँ पे बना होता है और इसके सारे के सारे टीमेट जहां तक मुझे लगता है आगे वाले घर पे बैठे होते हैं तो आगे घर ने यार भेरा उसमें आगे वाले भेरा उसमें टोटल तीन बंदे बैठे होते हैं और उनका चौथा टीमेट ये होता है जिसके मैंने अभी अभी पेटी बनाई और यहां पर मैं जाड़ी में हलका सा एजस उजस करके दो बंदे नोक कर देता हूं और आगे वाले बंदे भी यार एंटू फोर वगेरा चला रहे होते हैं तो बंदे नोक हो चुके हैं करना क्या थ्यार गाड़ी ठोको और पेटिया बनाऊ अब और यहां पेखार बंदा नेड कर रहा होता है इसलिए मैं रसकिया क्यूंकि देखो भाई ने इतना जादा डेमेज दे दिया था एउजी से मुझे लगा नी था बंदा मतलब प्री फायर देता है मैं धीट की तरह यार मुझे सामने आ जाता हूं हाना फिर भी मैंने उसे डेमेज दिया भाई ने मुझे डेमेज दिया दूसरा बंदा इनका बाहर आता है उसकी सीधा पेटी बनाते हैं मतलब उसको नोक क ठालेता हूं जिसका कहीं पे भी कोई भी इस्तामाल ने किया जाएगा और देखो ज़्यादा तर पबजी में क्या होता है जहां तक मुझे लगता है अगर घर के आस-पास जोन है तो ज़्यादा तर टयाम घर के आसपास ही जोन बनता है अगला तो देखो ये भेरा उस इतना हलका सा जोन में होता है कि क्या ही बताऊं मतलब जब भी मैं पीक करूँगा मुझे डैमेज पड़ेगा यहां से तो देखो ओपन है पूरा ओपन में सरकल बन रखा है और ओपन में रस करेंगे तो पेटी भी बन सकती है और बंदे भी ठीक ठाक लाइवे तो यार हमारी गाड़ी की भी पेटी बन जाएगी तो मैं यही पर रुखता हूँ और इनतेजार करता हूँ सापो के आने का और इंतेजार करते करते यार बहुत लेटो जाता है मतलब साप आपस में ठील जाते हैं कुछ तो और ये देखो मतलब क्या ही ये ये क्या ही ये काला सा क्या है जिसके मैं आरपार जा पा रहा हूँ भाई पता ही नियार हो सकता है सिर्फ मुझे दिख रहा हूँ और उसके आगे जो साप बनाओ उसे वो न दिख रहा हूँ और वो मेरी पेटी बना दे तो मैं बोलता हूँ या पब जी का कोई वरोसा नहीं है कुछ भी गलत सीन होते हैं वापीस आजाओ डेट बंती मत करों मतला बारा दस बारा क्यों बोल रहा हूँ मैं दस बंदों के मूँ के सामने गाड़ी पेल दी बज गए खुस किसमत थे लेकिन अब सापों से दुबारा पंगे लूँगा तो ठिल भी सकता हूँ और जैसा कि मैं क्या ही रहता यार जोन इतना सा होता है देखो अगर मैं यहां से पीक करूँगा तो मुझे काफी डेमेज हो सकता है खैर साप आगे आ रहे होते क्योंकि जोन डंडे देता है उनके और साप स्पोर्ट भी करता हूँ मैं कुछ और एक साप की तो पेटी वन जाती है लेकिन यार इस भाई के और भी साप होंगे तो उन्हें ढूटने का भी काम जा रही है अभी के लिए और यहां पे यार फिर से वही सीन चल ले होते हैं साप के दो आगे साप साप के दो पीछे साप बोलो कितने साप ठीक है मतलब यहां पे हर कोई साप था तो बोल तो मैं नहीं सकता लेकिन हाँ आखरी बंदा आखरी साप जो होता है वो उठता है वो किसी ओल टीम का होता है और भाई उठके दूसरे साप पे फाइरिंग दे रहे होते हैं जो की साप ही बना होता है और मुझे निलगता है आपको कुछ भी समझ आ रहा होगा क्यूंकि सब्दों से जादा मैं स साब का इस्तेमाल कर रहा हूं साब भी एक शब्द है खेर वह सब छोड़ो गयार इससे जादा मैं सोच पर पढ़ूँगा तो दिमाग खराब हो जाएगा आज के वीडियो में इतने ही बहुत-बहुत सुक्रिया वीडियो देखने के लिए आखरी साब खड़े होके मेरे और अगर आप यहाँ पर नए हो तो करो सब इसक्राइब क्योंकि ऐसे गलत सीन गलत सीन दो बार क्यों बुल रहा हूं मैं गलत सीन और ऐसी डीटता तुम्हारा भाई करता रहता है तो सब्सक्राइब जरूर करना और भी ऐसे ही सस्ती वीडियो के लिए तो कल मिलते है भाई भाई झाल झाल